दोस्तों, mutual funds plan के अंदर जब हम निवेश करते हैं तो स्मॉल कैप कैटेगरी के जो फंड होते हैं उनमें जो रिटर्न है वो हमें काफ़ी अच्छा मिल जाता है। अगर आप कम पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं तो mutual funds के अंदर स्मॉल कैप कैटेगरी में अगर आप सिर्फ एक बार सैंतीस हज़ार छः सौ पचास रुपये का निवेश कर देते हैं तो उससे भी आप एक करोड़ सतासी लाख रुपये का फंड बना सकते हैं। क्योंकि दोस्तों, हमारे जो गोल हैं उन्हें पूरा करने के लिए हमें एक बड़े फंड की ज़रूरत होती है, लेकिन लाख, दो लाख या पाँच लाख रुपए निवेश करने के बारे में जब सोचते हैं तो ये काफ़ी मुश्किल होता है, क्योंकि एक साथ हमारे पास इतना बड़ा फंड नहीं आ पाता है। जबकि अगर हम तीस चालीस हज़ार रुपये की बात करते हैं तो उसे दो तीन बार में हम जमा कर सकते हैं और इससे हम अपने गोल को पूरा कर सकते हैं। क्योंकि जब लोग निवेश के बारे में सोचते हैं तो उनके दिमाग में यही होता है कि लाख दो लाख रुपए निवेश करके ही वो एक निवेश plan करेंगे। लेकिन दोस्तों, यहाँ पर आप गलती करते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा पैसे भी नहीं हैं तब भी आप कम पैसे से निवेश स्टार्ट कर सकते हैं और अपने गोल को पूरा कर सकते हैं। चाहे से आपको कोई घर बनाना हो, एक अच्छी कार लेनी हो या फिर आपके बच्चों के फ्यूचर के बारे में आप निवेश plan करने के बारे में सोच रहे हैं तो आप कम पैसे निवेश करके उस पर रिस्क लेते हैं तो इससे भी आप एक अच्छा फंड बना सकते हैं। क्योंकि स्टॉक मार्केट के अंदर अगर हम रिटर्न की बात करें, जो स्मॉल कैप कैटेगरी के स्टॉक हैं उनके अंदर जो रिटर्न है वो आपको काफ़ी अच्छा मिल जाता है और उनके अंदर अगर स्टॉक मल्टीबैगर बनते हैं दस से बारह भी, तो यहाँ पर आपके पैसे पर एक अच्छा रिटर्न मिल जाता है और आपके जो कम पैसे निवेश है वो कंपाउंड रिटर्न से एक बड़े फंड में काफ़ी जल्दी बदल जाते हैं। यहाँ पर भी हम आपके लिए एक स्मॉल कैप कैटेगरी का ऐसा फंड लेकर आए हैं जिसका जो रिटर्न है वो दोस्तों काफ़ी शानदार रहा है। ऑल टाइम में इस फंड ने पच्चीस परसेंट से ज़्यादा का रिटर्न दिया है। अगर आप इसे कंपेयर करेंगे बैंक FD के साथ, एलआईसी के साथ या फिर पोस्ट ऑफिस के साथ, तो उससे रिटर्न दुगने से लेकर तीन गुना आपको मिल जाएगा। जबकि अगर हम पिछले सिर्फ पाँच साल की भी बात कर लें तो इस फंड ने जो रिटर्न है वो साढ़े सत्ताईस परसेंट से ज़्यादा दिया है। पिछले तीन साल का रिटर्न बत्तीस परसेंट और एक साल में भी जो रिटर्न है वो तीस परसेंट से ज़्यादा है। लेकिन यहाँ पर हम फिर भी बात करते हैं कि अगर आपको सिर्फ तेईस परसेंट रिटर्न इस फंड में मिल जाता है और आप एक बार सैंतीस हज़ार छः सौ पचास रुपये का निवेश करते हैं, यहाँ पर हम ज़्यादा की बात नहीं कर रहे हैं। अगर आप स्टार्टिंग पाँच साल के लिए इस पैसे को निवेश करते हैं तो पाँच साल में अड़सठ हज़ार तीन सौ छियालीस रुपये का आपको रिटर्न मिल जाएगा और सैंतीस हज़ार छः सौ पचास रुपये की जो वैल्यू होगी वो बढ़कर एक लाख पाँच हज़ार नौ सौ छियानवे रुपये की हो जाएगी। जबकि दोस्तों अगर आप दस साल के लिए पैसे को निवेश करते हैं तो दो लाख साठ हज़ार सात सौ बासठ रुपये का आपको कुल एस्टिमेटेड रिटर्न मिल जाएगा और सैंतीस हज़ार छः सौ पचास रुपये की वैल्यू दो लाख अट्ठानवे हज़ार चार सौ बारह रुपये की हो जाएगी। अगर हम पंद्रह साल के टाइम पीरियड की बात करते हैं तो आठ लाख दो हज़ार चार सौ इकहत्तर रुपये का आपको रिटर्न मिल जाएगा और सैंतीस हज़ार छः सौ पचास रुपये की वैल्यू आठ लाख चालीस हज़ार एक सौ इक्कीस रुपये की हो जाएगी। जबकि बीस साल में यहाँ पर तेईस लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ छियालीस रुपये का रिटर्न मिल जाएगा और सैंतीस हज़ार छः सौ पचास रुपये की वैल्यू तेईस लाख पैंसठ हज़ार एक सौ छियानवे रुपये की होगी। लेकिन दोस्तों कंपाउंड रिटर्न से 25 साल के अंदर अब आपको लगभग छियासठ लाख रुपए का फंड मिल जाएगा और इसमें रिटर्न भी छियासठ लाख इक्कीस हज़ार रुपये का होगा। जबकि अगर आप 30 साल तक अपने सैंतीस हज़ार छः सौ पचास रुपये को निवेश करके छोड़ देते हैं तो इससे आप एक करोड़ सतासी लाख छियालीस हज़ार चार सौ उन्नीस रुपये का फंड बना सकते हैं। यानी कि यहाँ पर आपके सैंतीस हज़ार रुपये पर रिस्क तो ज़रूर है, लेकिन इस सैंतीस हज़ार रुपये से ही आप एक करोड़ सतासी लाख रुपये तक फंड बना सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर अगर आप चाहें तो इस पैसे को जब मर्जी निकाल सकते हैं, क्योंकि mutual funds में कोई लॉक इन पीरियड नहीं होता है। आप अपने पैसे को जब मर्जी यहाँ से निकाल सकते हैं। अगर हम बात करते हैं इस फंड के एन ए वी यानी कि नेट एसेट वैल्यू के प्राइस की, तो यह है नाइन्टी टू रुपीज़। फंड की रेटिंग काफ़ी शानदार है फाइव, जबकि फंड साइज़ की बात करें तो सोलह हज़ार तीन सौ उनहत्तर करोड़ रुपए लोगों ने इस plan में निवेश किया हुआ है। लेकिन दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट होता है mutual funds के अंदर होल्डिंग। यहाँ पर आपका जो पैसा है वो निवेश किया गया है इस plan का 85 टोटल स्टॉक के अंदर। इसमें सबसे ज़्यादा पैसा निवेश किया गया है Cholamandalam, Birla soft, Bread enterprises, Galaxy, यानी कि ऐसे स्टॉकों में पैसे को निवेश किया गया है जिनमें जो ग्रोथ है वो आपको काफ़ी शानदार मिल सकती है। तो यहाँ पर डेट फंड में भी 12% पैसा और इक्विटी के अंदर सबसे ज़्यादा अट्ठासी परसेंट पैसे को यूज़ किया गया है। फंड का बीटा एक से बहुत कम है, 0.65 का। दोस्तों बीटा अगर फंड का एक से कम होता है तो फंड के अंदर जो रिस्क है वो बहुत ज़्यादा कम माना जाता है। फंड के एक्सपेंस रेशियो भी कम है 0.53 का। एग्जिट लोड की बात करते हैं तो 12 महीने से पहले अगर आप 10% यूनिट रिडीम करते हैं तो 1% आपको देना होता है, जबकि रिटर्न पर 15% का टैक्स होता है एक साल से पहले, और एक साल के बाद यहाँ पर आपको 10% का एल टी सी जी टैक्स देना होता है। एक लाख रुपए से ज़्यादा प्रॉफिट होता है तब फंड को श्रेयस और विनायक मैनेज कर रहे हैं। जबकि अगर हम बात करते हैं axis mutual fund house की तो सेवन नंबर पर रैंक है। ए यू एम दो लाख तिरपन हज़ार चार सौ सतहत्तर करोड़ रुपए है। Axis mutual fund हाउस काफ़ी पुराना है। तो दोस्तों अगर आप लमसम कम पैसे निवेश करके उस पर रिस्क लेते हैं तो इस फंड से आप कम पैसे यानी सिर्फ सैंतीस हज़ार छः सौ पचास रुपये से भी एक करोड़ सतासी लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं। लेकिन mutual funds के अंदर रिस्क के बारे में भी आपको ज़रूर पता होना चाहिए, क्योंकि आप जानते हैं mutual funds के अंदर जो पैसा है स्टॉक मार्केट के अंदर निवेश किया जाता है। अगर हम शॉर्ट टाइम की बात करते हैं तो mutual funds में जो करेक्शन है वो हमेशा आते रहते हैं। अगर आप देखेंगे पिछले छः महीने या सात महीने के अंदर तो मार्केट के अंदर आपको अप एंड डाउन काफ़ी ज़्यादा देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन अगर आप ओवरऑल सात या दस साल का रिटर्न देखेंगे तो यहाँ पर आपको जो रिटर्न है वो काफ़ी स्टेबल पंद्रह से लेकर बीस परसेंट तक देखने के लिए मिलेगा। यही वजह है कि mutual funds में निवेश करते टाइम आपको ये ध्यान रखना होता है कि आपका जो नज़रिया है वो कम से कम सात या दस साल का होना चाहिए। इससे क्या होगा कि यहाँ पर जो रिटर्न है आपको वो स्टेबल मिल जाएगा और आप यहाँ पर एक बड़ा फंड भी बना सकते हैं। Mutual fund scheme से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आती है तो अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।